नमस्कार विध्यार्थी मित्रो आज मैं आपको कच्छा साथ विशर सामाजिक विज्ञान दितिय सस्त्र में प्रक्रण नंबर 2 पढ़ाने जाने वाली हूं तो बच्चो आईए प्रक्रण की तरह चलते हैं प्रक्रण नंबर 2 भारत जलवायू और प्राक्रतिक संसाधन भारत विश्तार की द्रिष्टी से बहुत ही विशालतेश है प्रक्रति संबंदित अनेक और समानता के कारण उसकी जलवायू संबंदित अनेक विश्यों में भिनता दिखाई देती है वातावरण के लंबे समय की इस्थिती को चलवायू कहते हैं तो बच्चों चलवायू किसे कहते हैं तो वातावरण में जो लंबे समय की इस्थिती होती है उसे चलवायू कहते हैं जमिन की उचाई, परवतों का स्थान और ढलान, समुन्दर से दूरी समुन्दर के प्रवाह और जंगल ये मौसम के निर्माड में महत्पूर्ण गुमिका अदा करते हैं अब जो है भारत का भोगोलिक स्थान तो भारत का भोगोलिक स्थान उतरी गोलार्द में 8 अंस से 37 अंस उतरी अक्षान्स के बीत इस्थी थे देश के मध्य भाग में या मध्य भाग से कर्क बृत गुजरता है इस कारण उत्तर भारत में ठंडी और मध्य भारत में गर्मी रहती है देश के कुछ अस्थल समुद्री किनारे से लगभग 1500 किमी दूर से भी दूर इस्थित है इस कारण यहां ठंडी में अतिदिक ठंडी और गर्मी में अतिदिक गर्मी पड़िये परंतू जो अस्थल उचाई पर इस्थित है वहाँ का वातावरण ठंडा रहता है जैसे कि उधारण के तोर पे स्रीनगर और मनाली ये कैसे प्रदेश है बच्चो तो ये प्रदेश जो है जैसे कि हमने पढ़ा कि स्थल की उचाई पर इस्थित हो एसे प्रदेश में वातावरन ठंडा होता है भारत में मौसमी हवाओं के कारण वर्षा होती है ये हवाएं 12 महीने एक समान और एक दिशा में नहीं बहती इसलिए सभी जगा पर एक समान वर्षा नहीं होती मेघाले असम में अतिधिक वर्षा होती है जब कि राजस्थान के भरू स्थलिय प्रदेशों में कम वर्षा होती है दक्षिर भारत के तीनों तरफ समुझ रहे इससे किनारे के आसपास ठंडी और गर्मी कम पड़ती है यहां का वातावरण सम है हिमाले और पूर्व की सिंख ग्री सिंख लाए नमी युक्त हवाओं को रोकती है इस कारण में घाले और असम में अधिक ठंडी होती है मौसम के अनुसार बदलती हवाएं भारत के रुतु चक्र की खास विशेशता है भारत में तीन रुतु ओकाण भोता है कौन-कौन सी ठंडी गर्मी और बरसार तो ठंडी का जो devoted उसके बारे में पढ़ेंगे तो भारत में दिसंबर जन्वरी फरवरी इन तीनों महीं के समय अंताराल में थंडी की रुतु कान भोता है सुरी की किर्णे तिर्शी पढ़ने के कारण तापमान नीचे जाता है उत्तर के वायव भारत में शिमला और डार्जलिंग जैसे प्रदेशों में अत्यधी थंडी पढ़ती है कई बार तापमान 5 डिग्री सेल्शियस से भी नीचे चला जाता है और वहां आए दिन ही मर्शा भी होती है दक्षिड भारत विशो वृत्य से नजदीक है इस कारण अधिक थंडी नहीं पढ़ती क्यों क्योंकि विशो वृत्य पर जो है सुरी की सिधी किर्णे पढ़ती है इसके लिए वहाँ पर थंडी कम पढ़ती है भारत में मार्स से मई महीने तक के समय अंतराल में कर्मी की रिटू का अनुभा होता है करक बृत के आसपास के स्थरों पर सुरी की किर्णे सिधी पढ़ती है इस कारण तापमान उंचा रहता है मध्य औवायब भारत में अप्रेल से जून महीने में कई जगहों का तापमान 45-50 से के बीच रहता है राजस्थान के मरुस्थलिय प्रदेशों में अत्यधी गर्मी पड़ती है बरसा भारत के लिए अत्यांतिमात पोर रुतु है जून से सितंबर महीने के समय अंतराल में बरसात की रुतु का अन्भो होता है भारत की लगबग 80% वर्षा इसी रुतु में होती है अरब सागर से आने वाली हवाय केवल हवाय केरल के मरबार किनारे से प्रवेस करती है महां 37 मी से भी अधिक वर्षा होती है बंगाल की खाड़ी से बहने वाली हवाय असम, मेघाले, पशिम, मंगल आधि पूर्वी भारत के राज्यों में वर्षा लाती है वापस आती हुई ये मोसमी हवाय अक्टूबर नौंबर महीने में पंजाब, हिमानचल प्रदेश और उत्राखंड में वर्षा लाती है लोगों का भोजन, रहनसहन, स्वभाव, आधी पर जलवायू का प्रभाव दिखाई पड़ता है राजस्थान के मरु अस्थलिये छेत्र में पानी की कमी होने के कारण पानी का संग्रह करने के लिए मकान छतवाले होते हैं भारत के उत्री राज्यों में ठंडी से बचने के लिए उनी वस्त्रों का उपियोग होता है दक्षडी राज्यों में गर्मी से बचने के लिए लोग सूती कपड़ों के वस्त्र पहनना पसंद करते हैं जबकि मरु अस्थलिये छेत्र में छेत्र के लोग सतत गर्मी से बचने तथा उर्ती हुई धूल जड़ जाएं इस प्रकार के सूती कपड़े से धीले वस्त्र बहुते हैं सिर में रेती ना भड़ जाए इसलिए सिर पर कपड़े का टुपड़ा रुमाल बान कर रखते हैं भारत के में जलवायों की वीविता होने से गुजराती व्यापार, पंजाबी, सैनिप्रविर्टी और उत्तर भारत के लोग खेती का विवसाय करते हैं अब बच्चो अभी तक जो हमने पढ़ा वो किसके बारे में पढ़ा तो चरवायों के बारे में पढ़ा तो अब जो है हम संसाधन, संसाधन अर्थात एक प्रकार की संपत्ती, प्राकृतिक संसाधन अर्थात, कुद्रती, संपत्ती जो हमें बिना मुल्य से, कुद्रत से प्राप्त हुई है तो सबसे पहले हमें संसाधन का अर्थ वो जाने की जरूत है तो बच्चो यहां निशित उद्देश की पूर्ती के लिए जो भी उपाय काम में लिये जाते हैं वो संसाधन है विस्वत्निय वस्तूऊ या पदात के गोण, छमता और कारय जो मनुषिकी संपत्ती बन जाती है उसे संसाधन कहा जाता है यहां सयम मनुषिदरा लाभ उठाने की छमता और सवयम को मुशिवतों से बाहर निकालने की छमता का समावेश होता है इस प्रकार किसी भी रुतू का या किसी भी वस्तू का मनुशकी आवश्यक्था पूड करने के उद्देश से उप्योग करने पर संसाधन बन जाता है प्राक एतिहासिक काल में मनिश को धर्ती के नीचे छिपे खजाने के बारे में जानकरी नहीं थी वह उसका उपयोग करना भी नहीं जानता था इसके लिए वह संसाधन नहीं था किन्तु आधुनिक मनुष्य के लिए ये पदार्थ बहुत उपयोगी है ये पदार्थ उनके लाब तथा उनकी आवसकताओं की संतुष्ठी का कारे करते हैं इसलिए उनके लिए वह संसाधन है अब प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं तो बच्चों प्रिथ्वय पर प्राकृतिक रूप से अपने आप सर्जित आसानी से मिल जाने वाले और मनुस्य के लिए उप्योग किया जाने वाले पदार्थों को प्राकृतिक संसाधन कहते हैं इन संसाधनों के तीन प्रकार है जल संसाधन खनी संसाधन और भूमी संसाधन तो सबसे पहले जल संसाधन तो उसमें बच्चों भारत के जल संसाधन में नदियां छेल सागर का समावेश होता है भारत की नदियों को उनकी उत्पत्ति शरुप और विशेस्ता के आदार पर द ब्रह्मपुत्र है यह नदियों में 12 महीने पानी रहता है गंगा नदी को भागी रथी भी कहते हैं गंगा नदी ने अपने मुहाने पर उपजाओ डेल्टा की रशना की है गंगा और ब्रह्मपुत्र जल्ममार्क के लिए उपयोगी है इसके उपरां जेलम चिनाब रावी 27 जैसी नदियां बहती है बिहार में कोसी नदी में प्रति वर्ष भयंकर बाढ़ाती है वह बिहार के काफी विस्तारों का नुख्सान करती है यह जो रखसा है बच्चो इसमें किसका नदियां और झ्छील जो हे वो दर्षाया गया है अब जो है दक्षिड भारत की नदिय तो दक्षिर भारत की नदियों में किसका किसका समावेस होता है तो नर्मदा तापी महानदी जैसी नदिया मध्य भारत में इस्थिक परवतों की सिंखलाओं से भती है नर्मदा और तापी पस्चिन की और बहकर अरब सागर से मिलती हैं जबकि गोदावरी कृष्णा कावेर तुंग भद्रा पूर्वी की और बहते हुए बंगाल की खाड़ी से मिलती हैं यह सबी नदिया और समतर परदेश से होकर बहने के कारण उची नीची ढलान के कारण जल प्रपात रस्ती हैं इस कारण यह नदिया चल मारक के रूप में उपयोगी नहीं है सिचाई और जल विद्धित के लिए इन नदियों का पानी उपयोग किया जाता है अब जो है नदियां और उस पर जो बनाएगे बहुत देश्य योजना हैं और कौन-कौन से लाब होते हैं राज्य को कौन-कौन से राज्यों को लाब होता है उसके बारे में पढ़ेंगे जैसे नर्मदा नदिया तो उस पर नर्मदा यوजना उसका लाब किन-किन राज्यों को मिलता है तो तो गुज़ात मद्य परदेश राज्यस्थान महाराष कृष्णा नदी उस सब्क्रदेशमय जो लाब होता है तुंग भध्रा नदी में तुंग भध्रा योजना करणातख जो राज्य यूजना अब बाखरा नंगल यूजना बाखरान यूजना अब भारत की प्राखरतिक शरौवर के बारे में जानते हैं उनकी क्या विसेश्ता है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगे जैसे के काश्मीर में जो सरोवर है उसका नाम क्या है डल और वुलत कैसा सरोवर है तो मिठे पानी का आंद्र प्रिदेश में जो है वह वो कोलार है वो कैसा सरोवर है मीठे तामिल नाडू में पुलिकट और उडिसा में चीलका और राजस्थान में सामभर यह कैसा सरोवर है तो खारे पानी का और गुज्रात का जो नल सरोवर है वह मीठी पानी का सरोवर है अब इसके बाद क्या आप भारत के कृतिम सरोवर के विशे में जानते हैं तो बच्चों गुजरात की बहुत देश्य उद्ना है नर्मदा योजना मुख्य नहर योजना की दिष्टी से विश्व में सबसब बड़ा नहर बनेगी जिसका समगर नहर तंत्र 66,000 कीमी लंबा होगा नर्मदा योजना से गुजरात के 821 गाओं और 135 सहर नगरों को पानी पीने को मिलेगा नर्मदा योजना से कुल गुजरात के 14 जिले के 75 तहसेल के 3,360 गाओं को सिचाई का लाब मिलेगा अब बच्चों दूसरा पढ़ेंगे खनी संसादन तो भारत के खनी संसादन जिसमें जैविक और जैविक पदार्थ गर्मी और दबाव के कारण परिवर्तित होकर निश्चित रासायनिक सनर्चना करते हैं एसे पदार्थों को खनीश कहा जाता है प्रिथिवी के आंतरिक छेत्रों से खनीश पदार्थ सुद्ध रूप से नहीं मिलते उनमें अशुद्धियां होती है इसलिए उन्हें अयस्क कहा जाता है जैसे कि लोग अयस्क अयस्क का सुद्धिकर्ण करने के बाद ही देश के नागरिकों को आर्थिक सक्ति एवं सम्रीधि का आधार इस्थम आप खनीश को जो है वह तीन भागों में बाटा गया है धातु में अधातु में और संचालन सक्ति के अनुशार खनीश तो धातु में में लोह आयस्क तामबार सोना जैस्ता कले निकल पारा और संचालन सक्ति में कोईला प्राकृति गैस रेटरियम यूरेनियम थोरियम और रेडियम का समावेश होता है अब उसके बाद खनीश कहां कहां उत्पन होता है तो बच्चों जैसे कोईला है तो वह कौन कौन से राज्य उत्पन करते ज्ञार खंट, शत्यस गड़, और मद्रप्रदेश गुजरात, उसके बाद मैगनीज, आंद्रप्रदेश गोवाग, गुजरात, राजस्थान, ज्यार्खन, उडिशा, तामिलनाडू, करनाटक, पस्चिम बंगल, महाराष्ट, शिक्किम, मेघाले, बाकसाइट, उडिशा, आंद्रप्रदेश, ज्यार् पूरे भारत में अनेक प्रकार के हमें खनिज, आनेक जगहों से मिलते हैं अब खनीज की उपियोग इताएं तो जैसे मेगनीज का रासाइनिक उद्योग, किट नासक दवाएं, सीशा, वर्निस तथा छपाई उद्योग में इस्तिमाल किया जाता है तामबे का उपियोग विजली के तार, स्पोटक, पदार्थ, रंगनीन, सीशा, सिक्का और छपाई कारे में होता है बाकसाइट का उपियोग विद्धुत के संसादन, रंग, हवाई जहाज का निर्माण, केरोशिन, सुधिकरण, और सीमेंट बराने में किया जाता है अब्रग का उपियोग रोडियो, टेलीफोन, जहाज, ग्रामोफोन, धोनी, सोसक, पड़धा, आदी के निर्माण में किया जाता है उसके बाद है भुमी और जमी संसाधन, प्रिश्विके समू को जंगल कहा जाता है भुप्रिष्ट और वातावरण की विसेश्टा के एक कारण भारत में विवीद्ध प्रकार के जंगल पाये जाते हैं भारत में 5000 प्रकार के व्रिक्षे हैं, वनस्पतियों की विवीत्ता की द्रिष्टी से भारत का विश्व में दस्वा अस्थान हैं, भारत प्राचिन समय से ही जड़ी बुटियों के लिए प्रसिद हैं, हमारे आयर्वेग में 2000 व्रिक्षों और पौदों का वर्णन है, जंग यह जंगल बारो महिने हरे भरे रहते हैं, यहां व्रिक्षों की उचाए 30 से 35 मीटर होती है, यहां बाद सागोन, शाल, महोगनी, शीशम और आधिके व्रिक्ष जो है वो पाए जाते हैं, विन्दे और सत्पुडा के परवत, हिमाले के कुछ धलान, पुर्व घाट और पस जड़ रुतु में जड़ जाते हैं, समुद्र किनारे यहां नधियां डेल्टा प्रदेश हैं, वहां भाटा के पानी भर जाते हैं, उस इस्तान पर भाटा के जंगल हैं, गंगा के डेल्टा के उगा जंगल सुंदर्वन के नाम से ज्यादा प्रशिद हैं, यहां ताड, क प्रमाण में उगते हैं नरित पंजाब पस्षीम हर्यारा राजस्थान उत्तर प्रदेश के दक्षिड एवं पस्षिम इलाकों में कटीली बनस्पतियों के जंगल हैं इसमें पेर थुवर खिजडा बबुल आधी के विक्ष हैं अब जो है जंगलों का महत्व तो बच्चों जंगलों का महत्य विविद उत्पादन देते हैं जंगल से देशकें अनेध विदलाब होता है जंगल के कुछ मुख उतपादन और गौण उतपादन है जैसे कि सुन्दर्वन तो सुन्दर्वन में होने वाले सुन्दरी विविक्षों से नाव या इश्ठीमर बनते हैं बास से टोकरा टोकरी सूप, खिलोना फनीचर, आधी कलात्मक वस्तुवे बनाया जाती हैं, तार और खजुर के पत्ते से जाड़ू और खेर के विक्स से कत्था बनाया जाता है, देवदार और चीड की लकडियों से कागस का मावा, धवाई तथा चाई की पेटियां, दिया के कुछ साधन और ग्रामोफोन बनाने में किया जाता है, अब जो है जंगलों का संवर्धन, वन और संरचन और संवर्धन के लिए निमलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए, बेहिसाब होने वाले व्रुक्षों के छेदन पर अंकुष रखना चाहिए, व्रुक्ष चाहिए, इसके लिए नागरिकों को जागरित करने एवं उसके लिए आवस्षक सहायता देनी चाहिए, जंगलों का व्यद्ग्यानिक रूप से विकास करने के लिए अधिक मात्रा में जंगल की संस्थाव की स्थापना करनी चाहिए, वन संदक्षर के लिए इस प्रकार का वाता वरण तयार करना चाहिए कि प्रतेक भारतवासी अपना फर्ज अदा करें अब उसके बाद आएगा वन्य जीव संसाधन तो भारत का वन्य जीव अनोखा और वेविद्पून है विश्व में विविन जीव जन्तु और अनेक प्रकार के प्राणियों की प्रजाती भार करनाटक केरल असम में महाकाय हाथी दिखाई देते हैं वह सबसे बड़े अस्तंधारी प्राणी है जंगलों में लकड़ी हटाने माल समाल को लाने तथा ले जाने के लिए इनकव्यों किया जाता है एक सिंगी गेंडा भारत में विशिष्ट प्राणी है यह असम और कच्छ के छोटे मरिस्तिय प्रदेश में घुड़कर जंगली गधाजी से कहते हैं और महा मरुस्त जिसको बड़ा रेगिस्तान कहते हैं उसमें उट दिखाई देते हैं भारत में सिंग तथा बाग दोनों देखने को मिलते हैं हिंसक प्राणियों में एसी आई गुजरात क गुजरात राज्यका के गीर के जंगलों में बसते हैं पस्षी मंगाल का बाग जिसको रोयल टाइगर केते हैं विस्व भर में बाग के आठ जातियों में से एक हैं बाग मध्र प्रदेश पस्षी मंगल उत्राखन और हिमाले विस्तार में पाए जाते हैं हिमाले विस्तार में तिबेतियं दीच और गुजरात के डोडिया पाड़ा जंगलों में रिक्ष दिखाई देते हैं चीता लकडबग्गा नीलगाय तेन्वा कालियार म्रिग आधी प्राणी जो है भारत में पाए जाते हैं भारत के जंगलों में लंगुर गीबन गुलोक तथा माकड़ा पक्षियों की विविद बेजोड हैं बत्तक बाच तोता काबर कब उत्तर मैना आधी चाती के पक्षी बड़ी संख्या में पाए जाते हैं भारत के सू प्रसिद पक्षियों में राष्टिय पक्षी मोर आत्यंत सुन्दर है अपने पंखों के कारण वह बहुत ही सुन्दर लगता है कच्च के बड़े मरुस्थेदिये में कादव की चड़ का धेर बनकर सुर्का पक्षी अंडा देते हैं राजस्तान विश्व में प्रसिद केवला देव राष्टिय उध्यान में धाई लाग से भी अधिक पक्षियों का निवास स्थान है तो गुजरात में नल स देर बनाकर सुर्का पक्षी अंडा देते हैं राजस्तान का विश्व प्रसिद केवला देव राष्टिय उध्यान में धाई लाग से भी अधिक पक्षियों का या निवास स्थल बना है तो गुजरात में नल सरोवर देश वीदेश के पक्षियों के लिए प्रसिद अभ् अभ्यारण के बारे में अपड़ेंगे तो भारत में 490 अभ्यारण और अट नाइन जो है वह राष्टिय अग्ध्यान में जिसमें से कुछ मुखी राष्टिय जो है जैसे कांजी रंगा वो कहां है आसाम में उसमें कौन-कौन से प्राणी पाई जाता है तो गेंडा स्थान इसमें मरुस्थल का स्थान और मरुस्थल ये बिल्ली पाई जाती कान्हा जो मध्य प्रदेश में हैं वहां कौन से प्राणी पाई जाते हैं तो उसमें जो है सिंह और चीता पाई जाते हैं कुझरात में कुझरात में दूसरा भी अभ्यारण है वेरावडर राष्ट खाती रिक्षुवर जंगली बिल्ली के लिए प्रसिद है दची गाउं जो है वो जम्मू और काश्मीर में है जिसमें कस्तूरी मिर्ग पाए जाते हैं जिम कार्पेट उत्रा उत्रांचल में है जहां बाग जाती चित्ता हीरन जैसे प्राणी पाए चाहते हैं अब इसके बा पानी प्रित्वी की सता पर दो प्रती सत्थे भी कम है अधिकतर उद्योग प्रदूसित पानी और जहरीले ठोस कच्रे को छोड़ने के कारण भूगर में पानी में अत्यदिक प्रदूशन हुआ है जिसे जीव स्रिष्टी और परियावरण के लिए गंभीर खत्रा पैदा हुआ हुआ है विद्याले महां विद्याले के पाठ करम में वन विकास को प्रधांता देनी चाहिए और कि कारण जंगलों का वीनास ना हो इसके लिए शाबधानी रकनी चाहिए ऊसका विव्यक्पूरूर उपयोग करना चाहिए खनिश सन्रचन का विकल्प ढूमना चाहिए और खनिश पदार्थों को घूम फिरकर अनेक पारुप्यों किया जा सके एसी प्रकरियों को बढ़ावा देना चाहिए फिर उसके बाद है जंगलों के विनास के कारण आने प्राणियों का जीवन संकट में है एक प्रजातियौं कुछ विश्तारों में लुक्त हो गई है पशु पक्षियों के मांस, पंक, हड्डियां, सिंह, दाऊत, तचा इत्यादि को प्राट करने के लिए उनका सिकार किया जाता है इसके लिए वन्य प्राणी एवं पक्षियों के होने वाले गेर कानुनी वियापारपण नियंत्र रखना चाहिए, देश के नागरिकों को परियावरण वन्य भूमी और वन्य जीवों के महत्व के विशे में जानकारी देनी चाहिए और अभ्यारण एवं राष्टी झाले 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